नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल न्यू फार्म अपडेट्स पर। दोस्तों ITI स्टूडेंट के लिए plasma अनुसंधान संस्थान जो ये आप देख रहे हैं, जिसको institute for plasma research भी कहते हैं, यानी IPR इसको शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं, इसकी तरफ से पांच अलग अलग प्रकार के जो ITI trades हैं उनके लिए कुल मिलाकर के दस वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें Electrician है, Fitter है, Machinist है, Electronic Mechanic है और ड्राफ्ट्समैन मैकेनिकल है। दोस्तों इसका जो है आपको फॉर्म यहाँ पर देख सकते हैं, ये ऑफिशियल वेबसाइट, ये जो है ऑफिशियल वेबसाइट है, साथ साथ यहाँ से आपको फॉर्म भरने का लिंक मिलेगा दोस्तों। इसके साथ साथ मैंने इसके और भी क्या क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है, फ़ी कितना लगेगा और भी बहुत सारी जानकारियाँ हैं, कितने स्टेजेस में एग्जामिनेशन होगी, इन सब के लिए दोस्तों हम लोगों को नोटिफिकेशन देखना पड़ेगा, फुल नोटिफिकेशन, उसी से जानकारी मिलेगी। तो चलिए दोस्तों फटाफट से देख लेते हैं नोटिफिकेशन क्या है। तो फ्रेंड्स अब हम आ गए हैं फुल नोटिफिकेशन पे। यहाँ से हम लोग सब कुछ देखेंगे, चाहे वो क्वालिफिकेशन हो, चाहे फ़ी हो, चाहे एग्ज़ाम के कितने स्टेजेस हैं, वो सभी यहाँ से हम लोग देखेंगे। लेकिन मैं आपको फ्रेंड्स बता दूं कि इसको जो है यहाँ से डाउनलोड आपको करना है। अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं, साथ साथ आपको जो है यहाँ से अप्लाई भी करना है, तो इस पेज का लिंक जो है मैं इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आपको दे दूँगा, वहाँ से आप डायरेक्ट जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब फिर से यहाँ पर आ जाते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स देख रहे हैं आप plasma अनुसंधान संस्थान गांधीनगर गुजरात। यहाँ पर institute of plasma research जो कि काम करता है किसके अंतर्गत, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंतर्गत ये है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग कैटेगरी टू, ये आपका पोस्ट का नेम होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है नेम ऑफ पोस्ट, कुल मिलाकर के दस यहाँ पर वैकेंसी है दोस्तों। यूआर के तीन है, जनरल के तीन, एसटी के तीन और ओबीसी के चार है। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों आप, आप अपना यहाँ पर है आपका Electrician, Fitter, Machinist, Electronic Mechanic, draftsman, उनके जो है कैटेगरी वाइज वैकेंसी की जो है डिटेल्स यहाँ पर प्रोवाइड की गई है। आपने किस किस TRADE से जो है अपना ITI किया है उसको यहाँ पर देख लेंगे, उसके अनुसार यहाँ पर भरेंगे। यहाँ पर अब चलते हैं फ्रेंड्स एजुकेशन क्वालिफिकेशन या टेक्निकल क्वालिफिकेशन आपसे क्या मांगी गई है इसके बारे में जानते हैं। फ्रेंड्स आपकी सुविधा के लिए मैंने इसको जो है शॉर्ट में कर दिया है। यहाँ पर लिखा हुआ है SSC with minimum sixty percent marks in aggregate and trade certificate in electrician, fitter या Machinist या Electronic Mechanic या ड्राफ्ट्समैन मैकेनिकल। मतलब दोस्तों कहा जा रहा है कि आपका मैट्रिक पास यानी कि टेंथ जो पास है कम से कम 60% मार्क्स से आपको पास होना है। साथ साथ यहाँ पर जो है आपके trade regards to trade certificate, यहाँ पर जो है आपके TRADE सर्टिफिकेट से जुड़े हुए किसी भी एक जो है अर्हता को पूरा करना है। यहाँ पर कहा जा रहा है friends नेशनल TRADE सर्टिफिकेट जो भी यहाँ पर कहा जा रहा है उसको मैंने यहाँ शॉर्ट में लिख दिया था कि आपको समझने में आसानी हो। यहाँ पर सीधा आपको कहा जा रहा है कि सिंपल ITI पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, यानी जो टेंथ पास है साठ परसेंट या उससे अधिक मार्क्स से और सिंपल ITI पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर यहाँ पर कहा जा रहा है कि अगर ये नहीं है तो उसके बाद यहाँ पर टू ईयर अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट आपने अगर किया है अप्रेंटिसशिप से, अप्रेंटिसशिप पोर्टल के थ्रू आपने किया है अप्लाई और वहाँ से टू ईयर का अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट आपके पास है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके साथ साथ अगर ये नहीं है तो फिर वन ईयर ITI पास है या वन ईयर एक्सपीरियंस है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। फिर अगर ये भी नहीं है तो वन ईयर ITI पास है या वन ईयर अप्रेंटिसशिप आपने किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अब आगे चलते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर कहा जा रहा है कि जिनका भी C G P A, O G P A, S G P A है उनको जो है same need to be indicated as equivalent percentage of marks, इन, इनको जो है इक्विवेलेंट परसेंटेज ऑफ मार्क्स के रूप में इंडिकेट करना होगा। ऐसा नहीं करते हैं तो इनकी जो है कैंडिडेचर उसकी कंसिडर नहीं किया जाएगा, इनको कैंडिडेचर को ख़त्म कर दिया जाएगा। सो नेक्स्ट में फ्रेंड्स यहाँ पर जो है आपका फॉर्म भरने का जो डेट है वो स्टार्टिंग कब से होगा उसके बारे में जानकारी दी हुई है। यहाँ पर मैंने खुद लिख भी दिया है फ्रेंड, स्टार्ट स्टार्ट डेट कब से है आपका छः दस दो हज़ार बाईस यानी छः अक्टूबर दो हज़ार बाईस से है और लास्ट डेट यहाँ जो है चार ग्यारह दो हज़ार बाईस साढ़े पाँच बजे शाम तक है। यहाँ पर मैंने दोनों को एक साथ इसलिए लिख दिया है क्योंकि यहाँ पर अलग अलग लिखा हुआ है फ्रेंड्स, इसलिए मैंने दोनों को एक साथ लिख दिया हुआ है। यहाँ पर लास्ट डेट यहाँ पर सबसे नीचे पीडीएफ में है तो मैंने दोनों को एक जगह इसलिए लिख दिया था। यहाँ पर आप आगे चलते हैं friends, age limit. Age limit में है मिनिमम आपका अठारह साल, मैक्सिमम बाईस साल है। एज रिलैक्सेशन लागू होगा फ्रेंड्स, एज में छूट जो आपको मिलेगी ओबीसी को पच्चीस साल और एस सी एस टी जो है सत्ताईस साल तक अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट में फ्रेंड्स यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस है। सिलेक्शन प्रोसेस में आपका मेथड ऑफ सिलेक्शन है, इसमें आपका तीन स्टेज में होगा, टेस्ट इन थ्री स्टेजेस। यहाँ पर मैंने आपकी सुविधा के लिए यहाँ पर लिख भी दिया है आपका स्टेज वन, स्टेज टू और स्टेज थ्री। स्टेज वन में फ्रेंड्स आपका जो है कॉमन प्रीलिम्स फॉर ऑल, मतलब आपकी एक प्रारंभिक परीक्षा होगी जिसका यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर दिया हुआ है prelims written examination will consist of fifty multiple choice question, choice of four answer of one hour. मतलब कहा जा रहा है यहाँ पर कि ये पचास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे। ये देख सकते हैं मैथमेटिक्स के बीस होंगे, साइंस के बीस होंगे, जनरल अवेयरनेस के दस क्वेश्चन होंगे, टोटल मिलाकर पचास क्वेश्चन होंगे। एक घंटे की आपकी परीक्षा होगी, यहाँ पर मैंने लिख भी दिया है। और यहाँ पर है तीन मार्क्स दिए जाएंगे हर सही उत्तर पर और एक मार्क्स आपके जो है काट लिए जाएंगे गलत उत्तर पर। यही आपकी जो है ये आपकी प्रारंभिक परीक्षा होगी जिसको प्रीलिम टेस्ट के नाम से भी हम लोग जानते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स उसके बाद है स्टेज टू में क्या होगा। स्टेज टू में आपका रिटन टेस्ट होगा, TRADE टेस्ट, जिससे आपने अप्लाई किया है यहाँ पर, जिससे या तो Electrician से, Fitter से, Machinist से, इलेक्ट्रॉनिक्स से या ड्राफ्टमैन मैकेनिकल से, जिससे भी आपने अप्लाई किया है उसका रिटन टेस्ट आपको TRADE का टेस्ट लिया जाएगा। उसके बाद इसको पास करने के बाद इसी से फ्रेंड्स आपका जो है मेरिट लिस्ट बनेगा स्टेज टू से ही। उसके बाद स्टेज थ्री जो है इसको आपको सिर्फ पास करना है, इसको भी पास ही करना है। यहाँ पर जो है आपका रिटन टेस्ट और TRADE टेस्ट जो है इसी के आधार पर आपका मेरिट लिस्ट बनेगा।
Skill test for trade test, आपका स्किल टेस्ट के लिए आपको बुलाया जाएगा यहाँ पर। उसके बाद आपकी स्किल की टेस्ट ली जाएगी, जिससे आपने अगर Fitter से किया है तो आपका Fitter का टेस्ट लिया जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट में फ्रेंड्स यहाँ पर है आगे, चलिए फिर यहाँ पर नीचे दिया हुआ है एडवांस टेस्ट। एडवांस टेस्ट में वही है स्टेज टू, स्टेज टू का टेस्ट जो है आपका रिटन टेस्ट। यहाँ पर कहा गया all candidate scan in stage one will be allowed to undertake stage two, मतलब स्टेज वन को पास करने वाले कैंडिडेट को जो है स्टेज टू में रिटन टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, TRADE TEST के लिए। उसी का यहाँ पर जिक्र किया गया है। यहाँ पर तीन मार्क्स दिए जाएंगे सही उत्तर के लिए, एक मार्क्स काट लिए जाएंगे गलत उत्तर के लिए। उसके बाद नेक्स्ट में फ्रेंड्स यहाँ पर कहा जा रहा है merit list of candidate will be prepared after stage two. जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि स्टेज टू का जो है आपका एडवांस टेस्ट यानी रिटन टेस्ट जो आपका TRADE का होगा, उसी के आधार पर आपका जो है मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। Candidate with lower negative mark to be placed higher on the merit list. कहा जा रहा है कि जिनका जो है कम से कम गलत करेंगे वो इस टेस्ट में, स्टेज टू के टेस्ट में कम से कम गलत करेंगे, उनको जो है हायर जो है मेरिट लिस्ट में रखा जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पर फ्रेंड्स, फिर यहाँ पर फ्रेंड्स कहा जा रहा है कि जिन कैंडिडेट का जो है हायर पॉजिटिव मार्क्स होंगे मैथमेटिक्स में स्टेज वन में, उनको भी मेरिट में ऊपर रखा जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट में है candidate older in age to be placed higher on merit list. जिनके, जिन कैंडिडेट की उम्र ज़्यादा होगी उनको जो है मेरिट लिस्ट में उनको भी ऊपर रखा जाएगा अगर टाई हुए तो, टाई के केस में। नेक्स्ट में फ्रेंड्स यहाँ पर है TRADE SKILL TEST और आफ्टर क्वालिफाइंग। यहाँ मैंने आपकी इस पूरे को मैंने आपकी सुविधा के लिए यहाँ पर लिख दिया है। After qualifying stage two written test, उसके बाद पाँच गुना अभ्यर्थियों को जो है कॉल किया जाएगा स्टेज थ्री के टेस्ट के लिए। इसमें जो है पाँच गुना अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा स्टेज थ्री की इस टेस्ट में फ्रेंड्स। तो यहाँ पर है stage two but will not be exceed five time, वही जो मैंने अभी कहा है उसी का जिक्र यहाँ पर। TRADE SKILL TEST shall be conducted go and go for qualifying the candidate. ये सिर्फ आपका जो है क्वालिफाइंग है, सिर्फ आपको पास करना है। TRADE TEST जो है आपका स्किल टेस्ट स्टेज थ्री में सिर्फ आपको पास करना है। नेक्स्ट में है यहाँ पर friends, after clearing stage three skill test candidate will be shortlisted on the basis of stage two marks. कहा जा रहा है कि इसको पास करने के बाद स्टेज थ्री के जो क्वालिफाइंग टेस्ट है ये TRADE TEST, इसको पास करने के बाद आपका जो है एक शॉर्टलिस्टेड आपका शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और आपको इम्पैनल किया दिया जाएगा, पैनल बना दिया जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट में कहा जा रहा है friends, the above test stage one, stage two and three will be conducted in two consecutive days and details would be notified. कहा जा रहा है कि जो स्टेज वन, स्टेज टू और स्टेज थ्री का जो टेस्ट होगा आपका दो लगातार दिनों में आपके करवाए जाएंगे और इसकी डिटेल्स जो है बाद में आपको नोटिफाई करके बता दी जाएगी, आपको ईमेल के माध्यम से इसकी सूचना मिल जाएगी। नेक्स्ट में फ्रेंड्स यहाँ पर है एप्लीकेशन फ़ी। एप्लीकेशन फ़ी जो है आपका S C, S T, female, P W और ई डब्ल्यू एस का जो है नील है। For other category, other category जितने भी हैं उनको दो सौ रुपया देना पड़ेगा यहाँ पर फ्रेंड्स। अदर कैटेगरी में फ्रेंड्स जो है ओबीसी बचे हैं उनको दो सौ रुपया यहाँ पर देना होगा। नेक्स्ट में फ्रेंड यहाँ पर है scope of training. Selected candidate will be given training at institute for plasma research. कहा जा रहा है कि जो सेलेक्टेड कैंडिडेट होंगे स्टेज थ्री में जिनको सेलेक्ट किया जाएगा पूरी प्रक्रिया करने के बाद उनको जो है ट्रेनिंग दी जाएगी institute for plasma research, जो यहाँ पर इंस्टीट्यूट है गांधीनगर में, उसमें ट्रेनिंग दी जाएगी। ट्रेनिंग के दौरान जो है उनको दस हज़ार पाँच सौ पर मंथ दिया जाएगा पहले साल, उसके बाद बारह हज़ार पाँच सौ पर मंथ दिया जाएगा दूसरे साल। उसके बाद यहाँ पर जो है आपका परमानेंट में आपको कन्वर्ट कर दिया जाएगा। यहाँ पर दोस्तों कहा जा रहा है H R A trainees are entitled for H R A as per house rate house rent allowance जो है फ्रेंड्स आपको दी जाएंगे। फिर यहाँ पर आगे है trainees will be entitled for one time book allowance for three thousand rupees for purchase of books pertaining to their training course. कहा जा रहा है कि ट्रेनिंग को जो है जितने भी ट्रेनिंग होंगे उनको तीन हज़ार रुपया दिया जाएगा एक बार में, और ये तीन हज़ार रुपया उनको बुक खरीदने के लिए दिए जाएंगे, ट्रेनिंग के बुक खरीदने के लिए। उसके बाद नेक्स्ट में फ्रेंड्स यहाँ पर कहा जा रहा है डिपॉजिट आपको जमा करना पड़ेगा। तीन हज़ार रुपया फ्रेंड्स आपको जो है जमा करना पड़ेगा और ज्वाइनिंग के समय, at the time of joining के समय आपको जमा करना पड़ेगा, और ये आपको रिफंड कर दिया जाएगा जब आप ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेंगे। तो ये तब रिफंड होगा जब आपको देखा आप नो ड्यूज़ का सर्टिफिकेट प्रोड्यूस कीजिएगा, ट्रेनिंग कोऑर्डिनेटर आपको देंगे नो ड्यूज़ का सर्टिफिकेट। उसके बाद आपको जो है तीन हज़ार रुपया ट्रेनिंग के बाद आपको मिल जाएगा। गिव थ्री, यहाँ पर मैंने लिख भी दिया है, give three thousand rupees at the time of joining, तीन हज़ार रुपया आपको ज्वाइनिंग के समय देना है, और ये जो है आपको रिफंड कर दिया जाएगा नो ड्यू सर्टिफिकेट जब आप प्रोड्यूस करेंगे देंगे, ट्रेनिंग कोऑर्डिनेटर के के थ्रू आपको मिलेगा। उसके बाद आपको तीन हज़ार रुपया लौटा दिया जाएगा। मेडिकल फैसिलिटी में फ्रेंड्स यहाँ पर है आपको मेडिकल फैसिलिटी दी जाएगी। Placement after successful completion of training, training के बाद आपको जो है प्लेसमेंट कर दिया जाएगा। कैटेगरी टू के आपका ये जो पद का नाम होगा टेक्नीशियन बी ग्रुप सी का, लेवल तीन का जो है आपका ग्रेड पे होगा, पे लेवल होगा। और उसके बाद एंट्री जो एंट्री पे है आपका इक्कीस हज़ार सात सौ रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट में फ्रेंड्स यहाँ पर एक बॉन्ड है, आपको एक बॉन्ड साइन करना होगा। ट्रेनी को जो है एक बॉन्ड साइन करना है दो लाख छिहत्तर हज़ार का। ये इसलिए बॉन्ड साइन किया जा रहा है क्योंकि सेलेक्टेड कैंडिडेट को कंप्लीट करना होगा training and to serve the IPR for a period of three years. तीन साल तक आपको जो है कम से कम आपको जो है सर्विस करनी है यहाँ पर। अगर उस दौरान में आप छोड़ देते हैं, अगर ऐसा नहीं करते हैं तो आपको जो है जितने भी आपके दो लाख छिहत्तर हज़ार जमा है वो इंस्टीट्यूट वो institute for plasma research यानी कि जो संस्था है वो रख लेगी आपकी, अगर आप ऐसा करने में नहीं देते हैं और तीन साल से पहले छोड़ देते हैं तो। उसके बाद नेक्स्ट फ्रेंड्स यहाँ पर है नेचर ऑफ ड्यूटी। ड्यूटी जो है आपकी क्या क्या होगी, क्या क्या काम मिलेगा वो उसके बारे में जानकारी दी गई है। नेक्स्ट में फ्रेंड्स यहाँ पर है candidate must go through detail advertisement. Candidate जो को कहा जा रहा है कि डिटेल एडवर्टाइजमेंट पढ़ने के बाद ही अप्लाई करें। सो नेक्स्ट में फ्रेंड्स यहाँ पर आगे चलते हैं, candidate working under the government aided. कहा जा रहा है कि जो कैंडिडेट जो है सरकारी में एडेड में या किसी तरह के पब्लिक सेक्टर में काम करते हैं उनको जो है no objection certificate skill test के समय देना पड़ेगा। ए प्रूफ ऑफ एज के लिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट या बर्थ सर्टिफिकेट कुछ भी आप दे दीजिएगा, चल जाएगा फ्रेंड्स। उसके बाद नेक्स्ट में फ्रेंड्स यहाँ पर है स्टेज वन या stage two test will be conducted Ahmedabad Gandhinagar, या तो अहमदाबाद या तो गांधीनगर, दोनों में से कोई एक जगह होगा। नेक्स्ट में फ्रेंड्स यहाँ पर है trade skill test will be conducted at institute of plasma research. और आपका जो ट्रेड और स्किल टेस्ट है स्टेज थ्री का वो direct institute for plasma research में ही होगा। तो नेक्स्ट में है कि फ्रेंड्स की स्लीपर क्लास या सेकंड क्लास टिकट जो है आपको रेल का या स्टेट ट्रांसपोर्ट का उसका जो है पैसा आपको दिया जाएगा। तीसरे में स्टेज थ्री में आपको शामिल होने के लिए जब आप पैसा दे करके आएंगे तो उसको पैसा आपको दे दिया जाएगा। जब आप ओरिजिनल टिकट या फोटोकॉपी देंगे उनको तो आपको पैसा दे देंगे। सो नेक्स्ट में फ्रेंड्स यहाँ पर है एक्टिव ईमेल एड्रेस होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर कहा जा रहा है कि सभी कम्युनिकेशन, सभी जो आपसे संवाद हैं वो ईमेल के थ्रू ही होंगे। नेक्स्ट में फ्रेंड्स यहाँ पर है आपको कैसे अप्लाई करना है, इसका लिंक जो है यहाँ पर लिंक दे दिया है, यही लिंक जो है फ्रेंड्स इसका मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, उसी की बात की जा रही है। यहाँ पर अप्लाई करने के लिए जो लिंक है उसी के बात यहाँ पर की जा रही है। नेक्स्ट में फ्रेंड्स यहाँ पर है कहा जा रहा है कि कैंडिडेट जो इस भर्ती से जुड़े हुए जितने भी प्रोसेस हैं वो वेबसाइट पर प्रकाशित होंगे, इसलिए कैंडिडेट वेबसाइट को चेक करते रहें। वैसे फ्रेंड्स मैं हूँ ही, जैसे ही यहाँ पर कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिलता है, एडमिट कार्ड चाहे कोई भी हो इस तरह का, तो मैं आपको सबसे पहले इसकी जानकारी दूंगा। तो फ्रेंड्स सब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आगे चलते फ्रेंड्स यहाँ पर written test skill test must be must bring a photo ID. कहा जा रहा है कि रिटन टेस्ट के समय आपको जो है Aadhaar card, PAN card, driving licence या वोटर कार्ड में से कुछ भी एक लेकर आइएगा। अप्लाई कैसे करना है, हाउ टू अप्लाई, यहाँ पर ये इसका लिंक दिया हुआ है। कब तक लास्ट डेट है फ्रेंड, चार ग्यारह दो हज़ार बाईस साढ़े पाँच बजे शाम तक। क्या क्या चाहिए, तो यहाँ पर आपको पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ चाहिए, उसके बाद आपको प्रूफ ऑफ एज के लिए मैट्रिक का जो है मार्कशीट लगेगा, उसके बाद एजुकेशनल मार्कशीट, उसके बाद एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अगर कोई है तो, उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट दे दीजिएगा, उसके बाद एनी अदर रेलिवेंट डॉक्यूमेंट जो है वो आप दे दीजिएगा। नेक्स्ट में फ्रेंड्स यहाँ पर एंड हो गया है, यहाँ पर मैंने फिर से लिख दिया है स्टार्ट डेट छः दस दो हज़ार बाईस और लास्ट डेट जो है चार नवंबर दो हज़ार बाईस शाम पाँच बजे तक। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स यहाँ पर हर तरह की जो है नई नई वैकेंसी, उसके बाद आंसर की और एडमिट कार्ड सभी की जानकारी आपको सबसे पहले मिलेगी। तो फ्रेंड्स अब दीजिए हमें इजाज़त, चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में। जय हिंद।